जय श्री राम। जब कोई हिंदू हिंदुत्व का काम करता है तो कुछ जातिवादी कीड़े उसमें घुस जाते हैं और उनका विरोध करने लगते हैं। जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली में रिंकू शर्मा, जो रिंकू शर्मा नामक हमारा भाई, जिसको जिहादियों के द्वारा उसका कत्ल कर दिया गया, उस भाई के खिलाफ एक जातिवादी कुत्ता है Ishant Pratap Singh Sengar, जो उसके खिलाफ जहर उगल रहा है और बोल रहा है कि ये दो टके का छटा हुआ गुंडा था। रिंकू शर्मा को दो टके का छटा हुआ गुंडा बताता है ये Ishant Pratap Singh Sengar, और ये खुद को महान बताता है। और ये, ये जातिवादी कीड़ा ऐसा हरामी है, ऐसा हरामी है ये कि ये कभी यादवों को गाली देता है, कभी जाटों को गाली देता है, कभी राजपूतों को गाली देता है, और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि ब्राह्मणों को गाली देता है। ये राजपूतों को भी गाली देता रहता है। ये खुद राजपूत है और राजपूतों को गाली देता है। कभी ये करणी सेना को भी माँ बहनों की गाली दे रहा था। उसकी वीडियो क्लिप भी है हमारे पास, जो अगली वीडियो में चलाएंगे, इस वीडियो में नहीं। इस वीडियो में सिर्फ आपको ये दिखाना चाहता है किस तरीके से इसने रिंकू शर्मा हमारे भाई को दो टके का छटा हुआ गुंडा बता रहा है। ये पहले क्लिप देख लीजिए, उसके बाद से बात करते हैं हम।
तबरेज मरता है तो वो लोग कलेक्शन कर लेते हैं, रिंकू शर्मा नाम का कोई छठा गुंडा मर जाता है तो करोड़ों का कनेक्शन हो जाता है, लेकिन एक निर्दोष मरता है, एक गरीब मरता है, क्योंकि उसके नाम के पीछे सिंह लगा है, जाति उसकी क्षत्रिय है, ठाकुर है, इसलिए कोई कलेक्शन नहीं होने वाला।
जैसा कि आपने ये वीडियो देखा, इसमें ये रिंकू शर्मा को दो टके का छटा हुआ गुंडा बता रहा था। और आपसे बताते हैं, ये एक पोस्ट किया था जिसमें यादवों को ये ग्वाल और चरवाहा बता रहा था। ये बता रहा था ये जो है यादव अहिर हैं, ये ग्वाल और चरवाहा हैं, ये बता रहा था, ग्वाल और चरवाहा बता रहा था। बोलता है ये गाय और बकरी चराने वाले हैं। जो हमारे जाट भाई हैं उनको बताता है ये दाई के पुत्र हैं, ये दासी के पुत्र हैं। तो तुमसे हम बता देना चाहते हैं, यादव, जाट, गुज्जर, ये जितने भी हिंदुओं की जातियां हैं ना, ये सब हमारे भाई हैं। और तू क्या बोल रहा है रे? यादवों को क्या बोला तूने? यादव हैं जो चरवाहा हैं। तुझे हम बता देना चाहते हैं, यादव को अगर तू चरवाहा बोल रहा है और तू जाटों को दासी का पुत्र बता रहा है, तो एक बात का ध्यान रखना, जो यादव हैं वो बड़े-बड़े पदों पे रहते हैं। सेना में देख, सेना में देख कितने यादव पड़े हैं, सेना में देख कितने जाट पड़े हुए हैं। जाटों का तो खुद का रेजिमेंट भी है।
जाटों का खुद का रेजिमेंट भी है, जाट रेजिमेंट। और तुझे बता दे, यादव और जाट का जिस तरीके से तू विरोध कर रहा है ना और गुज्जर का, तो बेटा यादव, जाट और गुज्जर अगर एक चाटा मार देना तुझे, तेरी पतलून गीली हो जाएगी। Ishant Pratap Singh Sengar, अगर एक चाटा मार देना, यादव, गुज्जर, राज, जाट, अगर एक चाटा मार देना तेरी पतलून गीली हो जाएगी। समझ रहा है? तू यादवों को सिर्फ चरवाहा बता रहा है, तू बोल रहा है कि ये चरवाहा होते हैं। एक चाटा मार दे यादव ना, तेरी पतलून गीली हो जाएगी। ये आए दिन आए दिन कभी ये ब्राह्मणों को गाली देता है, कभी भगवान परशुराम को गाली देता है, कभी यादवों को गाली देता है, कभी जाटों को गाली देता है, कभी ये गुज्जर को गाली देता है। और कुछ नहीं होता है तो कभी-कभी तो दलितों को भी गाली देता रहता है। हम हमेशा से ही, हमेशा से प्रयास कर रहे हैं कि अपनी सभी जातियां एक हो जाए, एकत्रित हो जाए, लेकिन जब हम एकत्रित होने की बात करती, करते हैं, ये पीछे से टांग खींचता रहता है, क्योंकि इनकी मानसिकता इतनी घटिया हो चुकी है, इसकी मानसिकता। और राजपूत भाइयों से बताना चाहते हैं, अगर इसका इलाज जल्दी नहीं किया गया भाई, तो याद रखना ये इस तरीके से विद्रोह कराएगा ना हिंदुओं में, हिंदुओं में इस तरीके से विद्रोह कराएगा कि सारी जातियां तहस नहस हो जाएगी, सिर्फ एक Ishant Pratap Singh Sengar के वजह से। इसकी एक पोस्ट की जिक्र करते हैं, स्क्रीन पे चल रहा होगा, देख लीजिए पहले, जिसमें ये लिख रहा है कि जय परशुराम कहने वाले जितने भी निन्यानवे प्रतिशत ब्राह्मण, निन्यानवे प्रतिशत ब्राह्मण राजपूत विरोधी हैं। और उसके बाद लिख रहा है ये क्षत्रिय Ishant Pratap Singh Sengar, ये इसके बाद लिख रहा है कि इनके मन में कोई भक्ति की भावना नहीं है, ये सिर्फ राजपूतों को नीचा दिखाने के लिए जय परशुराम बोलते हैं और लिखते हैं। और उसके बाद लिख रहा है कि हहैया वंश से ल-, लड़ाई अगर नहीं होती तो ये फटे हुए कॉन्डोम अर्थात निरोध के नतीजे ये परशुराम का नाम भी नहीं जानते। ये इतना नीच है, इस हरामजादे से हम पूछना चाहते हैं, क्या राम में, क्या परशुराम में राम नहीं है क्या? तू बता, परशुराम में राम नहीं है क्या? भगवान प्रभु श्री राम आए, उनका अवतार हुआ, उन्होंने पूरे त्रेता युग तक राम राज्य स्थापित किया प्रभु श्री राम ने। लेकिन जो परशुराम है वो त्रेता द्वापर सभी युगों युगांतर तक रहे।
अब बता, अब बता तू, क्या राम जातिवादी थे या परशुराम जातिवादी थे? कौन जातिवादी था? ये भगवानों को जातिवाद में बांटने की ये चेष्टा कर रहा है। ये इतना हरामी है, इतना हरामी है ये कि भगवान परशुराम को ये सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मणों का भगवान बता रहा है और ये भगवान राम को सिर्फ और सिर्फ राजपूतों का राम बता रहा है। अगर भगवान राम सिर्फ राजपूतों के हैं तो क्या हम ब्राह्मणों के नहीं है क्या? हम यादवों के नहीं है क्या? जाटों के नहीं है क्या? गुज्जरों के नहीं है क्या? भगवान सबके भगवान है, राम सबके लिए बराबर है, परशुराम सबके लिए बराबर है, विश्वकर्मा सबके लिए बराबर है, कृष्ण सबके लिए बराबर है। और जो मधुबनी की घटना हुई है उसमें ये लोग सीधा ही बोल रहे हैं कि रावण वंश को खत्म करेंगे। कौन से रावण वंश को खत्म करोगे भाई? क्षत्रिय Ishant Pratap Singh Sengar कौन से रावण वंश को मिटाना चाहता है तू? क्या जो ब्राह्मण है ये रावण वंश है? तू बड़ा राम वंश बन रहा है, हाँ? क्यों रे क्षत्रिय Ishant Pratap Singh Sengar, तू राम वंश बन रहा है। राम की अगर एक, अगर एक गुण तुम्हारे अंदर अगर राम की हो ना, खुले लाइव पे डिबेट कर लेना। अगर एक गुण अगर राम की होगी तुम्हारे अंदर, रावण को तो मिटा दोगे, अच्छी बात है, लेकिन पहले राम तो बन जा तू। रावण को अगर मिटाएगा उससे पहले तुझे राम बनना पड़ेगा, जो तू कभी बन नहीं सकता, तेरी इतनी औकात नहीं है। और तू सीधा ही गाली दे रहा है हरिजनों को, जो ब्राह्मण को पूजनीय माना गया है, तू ब्राह्मणों को गाली दे रहा है, ब्राह्मणों को रावण वंश बता रहा है। जिन यादवों ने, यादवों के कुल में श्री कृष्ण का जन्म हुआ, उन यादवों को तू चरवाहा बता रहा है। मेरे यादव भाई, गुज्जर भाई, जाट भाई, राजपूत भाई, ब्राह्मण भाई, जितनी जातियां हैं सबसे निवेदन है, इसका इलाज जल्द से जल्द किया जाए, जल्द से जल्द इसका इलाज किया जाए, क्योंकि अगर इसका इलाज नहीं किया गया तो ये विद्रोही, ये देशद्रोही, ये हिंदू विरोधी, ये गद्दार हम लोगों को आपस में लड़वा देगा। और तुझे जिस दिन किसी यादव और जाट भाई, गुज्जर भाई के हाथ का एक चाटा पड़ गया ना, तेरी पतलून गीली हो जाएगी, लिख के ले लेना तू।